नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ में। आज बात करेंगे मनरेगा योजना अंतर्गत नॉन सिविल और नॉन एग्रीकल्चर जो जेटी है उनकी। मैं बता दूं, Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 के तहत अडॉप्शन को लेकर श्रीमान आयुक्त महोदय के पत्र क्रमांक 004 दिनांक 10 अक्टूबर 2024 को एक पत्र जारी किया, जिसमें कनिष्ठ तकनीकी सहायकों का जो मैं बता दूं जो नॉन सिविल नॉन एग्रीकल्चर हैं उनको अडॉप्शन के जो आदेश है वो जारी कर दिए। इसी को लेकर जिला जिला झुंझुनू ने जो जो संविदा कर्मचारी नियोजित हैं इनके तहत उनको लेकर एक आदेश जारी किया है और 29 अक्टूबर 2024 तक जो नॉन एग्रीकल्चर और नॉन सिविल जो कनिष्ठ तकनीकी सहायक हैं उनको संलग्न प्रपत्र में जो सूचनाएं हैं वो यहाँ पर मांगी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब इन्होंने जो दो प्रपत्र यहाँ पर जारी किए हैं, पहला प्रपत्र जो है वो मनरेगा योजना अंतर्गत पूर्व में नियोजित नॉन सिविल नॉन कृषि अभियांत्रिकी योग्यताधारी कनिष्ठ तकनीकी सहायक संविदा को Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 के अंतर्गत लाए जाने हेतु जो प्रस्तावित सूची है वो यहाँ पर मांगी है, जिसमें करीब 15 कॉलम की सूचना यहाँ पर मांगी है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें कार्यरत जो कार्मिक का नाम, पिता का नाम, पद का क्या नाम है, कनिष्ठ तकनीकी सहायक संविदा, नॉन सिविल है या नॉन एग्रीकल्चर है, पद नाम, पता, ब्लॉक का नाम, नियुक्ति तिथि, क्या इनका चयन लोक विज्ञापन के माध्यम से हुआ है यानी कि पब्लिक एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से हुआ है या नहीं हुआ, श्रेणी कौन सी है, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, जनरल है या एमबीसी है, चयनित श्रेणी का क्या नाम है, साथ ही मूल श्रेणी कौन सी है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, चयन के समय पद की निर्धारित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या थी, चयन के कार्मिक के चयन के समय योग्यता क्या थी। यानी कि इन्होंने दो प्रकार का जो योग्यता को लेकर पूछा है कि चयन के समय उनकी न्यूनतम जो मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या थी, साथ ही कार्मिक की क्वालिफिकेशन क्या थी, क्या कार्य अवधि संतोषजनक है अथवा नहीं, और वर्तमान में दे मानदेय टिप्पणी। तो दोस्तों इस प्रकार से करीब पंद्रह कॉलम की जो है इन्होंने सूचना मांगी है। साथ ही इन्होंने नोट भी लगाया कि उपरोक्त सूचना के साथ कार्मिक का आवेदन पत्र, आरक्षण हेतु जाति प्रमाण पत्र यानी कि रिजर्वेशन हेतु जो है कास्ट सर्टिफिकेट, संतान संबंधी घोषणा, चरित्र प्रमाण पत्र, चिकित्सा प्रमाण पत्र एवं शैक्षणिक योग्यता संबंधी दस्तावेज भी उपलब्ध कराए जाना सुनिश्चित कराएं। तो दोस्तों करीब पंद्रह प्रकार की यहाँ पर इन्होंने जो पंचायत समितियों से सूचना यहाँ पर मांगी है।
साथ ही साथ जो कनिष्ठ तकनीकी सहायक नॉन सिविल नॉन एग्रीकल्चर हैं, उनके लिए एक Application Format भी इन्होंने जारी किया जिसमें सूचना मांगी। Application Format का जो क्या प्रारूप है वो आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं महात्मा गांधी नरेगा योजना अंतर्गत पूर्व में नियोजित संविदा कर्मचारियों को CSR Rules संविदा सेवा नियम 2022 के अधीन लाए जाने हेतु आवेदन जो पत्र है वो यहाँ पर जारी किया है। और ये आवेदन पत्र जो है आप देख सकते हैं करीब इसमें आवेदन पत्र में 16 प्रकार की सूचना यहाँ पर मांगी है, जिसमें आवेदक का क्या नाम है, आवेदक के पिता या पति का क्या नाम है, श्रेणी कौन सी, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, ई ईडब्ल्यूएस है, एमबीसी है या जनरल है, एड्रेस यानी कि उनका जो पता है, एड्रेस है वो क्या है, डेट ऑफ बर्थ, साथ ही डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको प्रमाण पत्र भी संलग्न करना होगा, यानी कि दसवीं की आपको मार्कशीट जो है वो संलग्न करनी होगी। साथ ही शैक्षणिक योग्यता, शैक्षणिक योग्यता संबंधी जो आपके पास कौन सी डिग्री है, डिप्लोमा है, आपने किस बोर्ड से की है, कब की है, परसेंटेज क्या है, साथ ही संलग्न भी यहाँ पर करनी है। यानी कि दसवीं, बारहवीं, स्नातक, ये ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, कंप्यूटर संबंधित और डिग्री, डिप्लोमा, साथ ही अन्य कोई भी योग्यता है उसमें आपने किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से या इंस्टीट्यूट से की है, कौन से वर्ष में की है, कितने प्रतिशत आपको आए हैं, संलग्न की है या नहीं। साथ ही सात नंबर में इन्होंने पूछा है कि नियुक्ति के समय निर्धारित योग्यता, पद अनुसार निर्धारित योग्यता का जो प्रमाण पत्र है वो संलग्न यहाँ पर करवाया है। साथ ही आठ नंबर जो पॉइंट है कि Savida_Karmik का चयन लोक विज्ञापन के माध्यम से हुआ है, किया गया है, यदि हाँ तो उसका विवरण यहाँ पर लिखना है। यानी कि लोक विज्ञापन की जो डिटेल है पब्लिक एडवर्टाइजमेंट की वो यहाँ पर लिखनी है कि किस किस जिले के माध्यम से आपका चयन हुआ है, कब, किस विज्ञप्ति के माध्यम से हुआ है, पूरा जो बायोडाटा है वो यहाँ पर लिखना रहेगा और कब हुआ है। कार्यरत संविदा पद का नाम, कार्यरत संविदा पद का पदनाम, यानी कि अगर आप जिस संविदा पद पर कार्यरत हैं, मैं बता दूं अगर आप कनिष्ठ तकनीकी सहायक के पद पर कार्यरत हैं तो कनिष्ठ तकनीकी सहायक संविदा आएगा। कार्यग्रहण की दिनांक क्या थी आपकी उस टाइम, यानी कि संविदा पद का नियुक्ति आदेश एवं प्रथम अनुबंध की जो छाया प्रति है, जो फोटोकॉपी है, वो संलग्न यहाँ पर करवाई है। साथ ही पदस्थापन कहाँ है, जिला परिषद में है, पंचायत समिति में है या ग्राम पंचायत में है। तो दोस्तों ऑब्वियसली आपका जो कनिष्ठ तकनीकी सहायक जो नॉन सिविल नॉन एग्रीकल्चर है उनकी जो पोस्टिंग है वो पंचायत समिति में है, तो यहाँ पर जो पंचायत समिति आपको भरना है। संविदा पद पर नियुक्ति के समय मूल मानदेय क्या था, और वर्तमान मानदेय क्या है। तो दोस्तों इस पर का भी जो पूरी डिटेल है वो इन्होंने यहाँ पर पूछी है कि नियुक्ति के समय आपका मानदेय क्या था और वर्तमान में मानदेय क्या है। क्योंकि दोस्तों आपको पता है जब अडॉप्शन के आदेश जारी होंगे तो उसमें आपका जो मानदेय है वो भी यहाँ पर लिखा रहेगा। वो जो आपका अगर 16,900 से अधिक आपको मानदेय मिल रहा है तो मानदेय को संरक्षित भी यहाँ पर किया जाएगा। तो इस प्रकार से नियुक्ति के समय मूल मानदेय और वर्तमान में मानदेय की जो प्रति है वो यहाँ पर संलग्न करवाई है। साथ ही इन्होंने कहा है तेरह नंबर जो पॉइंट है इन्होंने क्या है, Savida_Karmik के संबंध में प्रकरण न्यायालय में लंबित है अथवा नहीं, अथवा न्यायालय निर्णय के अधीन कार्यरत है, यदि हाँ तो निर्णय की दिनांक और साथ ही निर्णय की जो प्रति है वो भी संलग्न करनी है और निर्णय की पालना में कब से कार्यरत है कि दिनांक को यहाँ पर आपको स्पष्ट लिखनी है। साथ ही इन्होंने कहा है कि न्यायालय प्रकरण लंबित न होने की स्थिति में स्पष्टता होने की होने का रिमार्क भी आपको अंकित करना है। साथ ही चौदह नंबर में जो डिटेल है वो Savida_Karmik के बैंक खाते का जो विवरण है वो यहाँ पर मांगा है कि Savida_Karmchari का बैंक खाता किस बैंक में है, बैंक की शाखा कौन सी है, आईएफएससी कोड यहाँ पर इन्होंने पूछा है। साथ ही मोबाइल नंबर, साथ ही साथ आप देख सकते हैं सोलह नंबर में आवेदन से संबंधित स्वयं के हस्ताक्षर कर दस्तावेजों की जो छाया प्रति है निम्न तालिका के अनुसार नंबर लगाकर आपको संलग्न करनी है, जिसमें शैक्षणिक योग्यता संबंधी जो प्रमाण पत्र हैं वो आपको अटैच करने हैं एक नंबर पे। अगर अटैच आपने किए हैं तो इस कॉलम में हाँ आएगा। दो नंबर पे जाति प्रमाण पत्र आपने अटैच किया है तो हाँ आएगा और उस पर दो नंबर आपको लगाना है। और तीन नंबर पे आपका आधार कार्ड अगर आपने अटैच किया तो इसमें हाँ आएगा और आपको तीन नंबर आधार कार्ड की जो फोटो प्रति है उसको लगाने हैं। और सभी डॉक्यूमेंट्स पर आपके जो हस्ताक्षर हैं दस्तावेजों पर हस्ताक्षर होने अनिवार्य हैं। साथ ही प्रमाणित किया जाता है कि उपरोक्त वर्णित समस्त सूचनाएँ एवं तथ्य सही है और कोई तथ्य नहीं छुपाया गया है। किसी भी तरह की जानकारी मिथ्या साबित होने पर मैं स्वयं जिम्मेवार रहूँगा। आवेदक के हस्ताक्षर आएंगे और कुल दस्तावेज जो आपने अटैच किए हैं उनकी संख्या भी आपको लिखनी होगी। तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने करीब पंद्रह कॉलम की जो सूचना है संविदा कर्मचारियों से रिलेटेड, नॉन सिविल कनिष्ठ तकनीकी सहायकों से रिलेटेड वो यहाँ पर मांगी है। साथ ही साथ इस सूचना के साथ आवेदक द्वारा एक आवेदन पत्र भी आपको भरना होगा जिसमें करीब सोलह प्रकार की जो फॉर्म जो यहाँ पर सूचना मांगी है, जिसमें आवेदक की पर्सनल जानकारी, कौन सी श्रेणी से है, डेट ऑफ बर्थ, शैक्षणिक योग्यता क्या है, किस बोर्ड से की है, कब की है, परसेंटेज क्या है, साथ ही नियुक्ति के समय निर्धारित योग्यता क्या थी, क्या चयन पब्लिक एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से हुआ है, संविदा का पद का क्या नाम है, कार्यग्रहण की दिनांक क्या है, कार्य पद स्थापन कहाँ पे है, संविदा पद पर नियुक्ति हेतु मूल मानदेय क्या है, वर्तमान मानदेय क्या है, क्या कोर्ट केस के माध्यम से कार्यरत है, संविदा कर्मचारी के बैंक खाते से संबंधित विवरण, मोबाइल नंबर, साथ ही जो फोटोकॉपी जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप अटैच करेंगे वो यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड आपको अटेस्टेड सेल्फ अटेस्टेड जो है वो अटैच करने हैं और उन पर निर्धारित जो क्रमांक है वो भी आपको लिखना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से सूचना यहाँ पर मांगी है और उनतीस अक्टूबर तक विशेष वाहक के माध्यम से इन्होंने सूचना मांगी है। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। आपके अपने यूट्यूब चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ को सब्सक्राइब या सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, thank you for watching राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे वॉटसएप चैनल का लिंक है, तो वॉटसएप चैनल को भी आप आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, thank you for watching Rajasthan बेरोजगार छात्रसंघ।